नमस्ते। आज के वीडियो में हम बात करेंगे bitcoin के बारे में। हाल ही में bitcoin की कीमत गिर गई है और इसकी कीमत बीस हजार डॉलर के नीचे गिर गई है। इसके पीछे कारण क्या है और इसके बारे में और क्या जानना जरूरी है, उस पर बात करते हैं। पिछले 24 घंटे में Cryptocurrency के मार्केट वैल्यू में 70 डॉलर बिलियन की गिरावट देखी गई है। bitcoin की कीमत 19,944 डॉलर्स एंड 66 सेंट्स तक गिर गई है, जिसके पीछे कारण कुछ मुख्य वजह है। एक वजह है यूएस स्टॉक मार्केट के गिरने की वजह से, जिसमें नस्दाक काफी तेजी से गिरा है। bitcoin की कीमत स्टॉक मार्केट के साथ तालमेल रखती है, इसलिए इसका असर भी bitcoin के प्राइस पे दिखता है। इसके अलावा US Federal Reserve chairman Jerome Powell ने भी इंटरेस्ट रेट्स के बारे में बोला है। इससे स्टॉक मार्केट और Cryptocurrency दोनों पे असर पड़ेगा। इंटरेस्ट रेट्स के बढ़ने की वजह से रिस्क एसेट्स जैसे स्टॉक्स और Cryptocurrency पे भी असर पड़ता है। इसके अलावा सिल्वरगेट कैपिटल का गिरना भी Cryptocurrency के प्राइसेस पे असर डाल रहा है। सिल्वरगेट एक बहुत बड़ा लेंडर है क्रिप्टो इंडस्ट्री के लिए। इसकी गिरावट काफी बड़ा इम्पैक्ट है इंडस्ट्री पे। इसे पहले भी एक बड़ा Cryptocurrency एक्सचेंज एफटीएक्स का गिरना हुआ था, जो अभी भी इस इंडस्ट्री पे असर डाल रहा है। इसके अलावा सिलिकॉन वैली बैंक के डिपॉजिट्स को फेडरल डिपॉजिट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ने कंट्रोल में लिया है। ये 2008 के ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद सबसे बड़ा यूएस बैंक फेलियर है। ये सभी इवेंट्स ने Cryptocurrency के प्राइसेस पे काफी बुरा असर डाला है। विजय अय्यर, क्रिप्टो एक्सचेंज ल्यूनो के वाइस प्रेसिडेंट ने भी कहा है कि इसकी वजह से बहुत सारे बैंक्स पे असर पड़ेगा जिनके पास लॉन्ग ड्यूरेशन सिक्योरिटीज है। ओवरऑल अभी काफी बियरिश सेंटिमेंट है ग्लोबल मैक्रो और इंटरेस्ट रेट की वजह से। ये सारे इवेंट्स और फैक्टर्स ने Cryptocurrency मार्केट पे काफी बुरा असर डाला है। तो ये द bitcoin के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। आप लोग अपने इन्वेस्टमेंट्स को अच्छे से रिसर्च करके ही करें। हम आपसे जल्द ही मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। शुक्रिया।